Facts about MQ-9B Predator, Reaper drones.
One General Atomics MQ nine Reaper 500 प्रतिशत अधिक पेलोड ले जा सकता है और एम क्यू वन predator की तुलना में इसमें नौ गुना क्षमता है। इसके अलावा एम क्यू नाइन यूएवी लंबी दूरी प्रदान करता है और लगातार निगरानी और हमला करने की क्षमता भी है। टू जनरल एटॉमिक्स MQ nine Reaper की क्षमता 27 घंटे से अधिक है तथा इसका गति 240 केटीएस है। यह 50,000 फीट तक उड़ान भर सकता है और इसकी पेलोड क्षमता 3,850 पाउंड 1,746 किलोग्राम है। जनरल एटॉमिक्स के अनुसार इसमें 3,000 पाउंड 1,361 किलोग्राम बाहरी स्टोर शामिल हैं। थ्री MQ nine reaper company के अनुभव से बनाया गया एक अत्यधिक परिष्कृत ड्रोन है। युद्ध सिद्ध predator आरपीए और समग्र प्रदर्शन में एक जीएएसआई के अनुसार प्रमुख विकासवादी छलांग है। फोर ट्वेंटी ट्वेंटी में भारतीय नौसेना ने एक वर्ष की अवधि के लिए जनरल अटॉमिक से हिंद महासागर में निगरानी के लिए दो M Q nine B SeaGuardian drone lease पर लिए थे, जिसे हाल में ही खत्म होने बाद बढ़ाया गया है। फाइव एम क्यू नाइन की बेसलाइन प्रणाली मल्टीस्पेक्ट्रल टारगेटिंग सिस्टम एमटीएसबी को वहन करती है, जो इंफ्रारेड, रंग और मोनोक्रोम डेलाइट टीवी कैमरे जैसे विभिन्न सेंसर को एकीकृत करता है और सटीक लक्ष्यीकरण के लिए शॉर्टवेव इंफ्रारेड कैमरा, लेजर डिजाइनर और विजुअल सेंसर का इस्तेमाल करता है। सिक्स एम क्यू नाइन को अलग किया जा सकता है और तैनाती के लिए एक कंटेनर में लोड किया जा सकता है और सी वन हंड्रेड थर्टी हरक्यूलिस जैसे विमानों या बड़े प्लेटफार्मों का उपयोग करके परिवहन किया जाता है।